नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। ऑस्ट्रेलिया की एक लेखिका शेरिल कुक ने कहा है कि एअर इंडिया अब तक उनके जीवन की सबसे बुरी फ्लाइट रही है। मुंबई में रह रही शेरिल ने हाल ही में मेलबर्न के लिए फ्लाइट बुक की थी। इस यात्रा के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपना अनुभव साझा किया। शेरिल ने कहा, मुझे यात्रा से पहले कई लोगों ने चेताया था, लेकिन मैंने फिर भी इसी एयरलाइन को चुना। शेरिल ने अपने पोस्ट के साथ तस्वीर शेयर करते हुए कहा, ये शुरुआत से आखिर तक अब तक की सबसे बुरी फ्लाइट थी। पहले चेक इन काउंटर पर मुझे दो घंटे के लिए लाइन में इंतजार करना पड़ा, फिर रनवे पर एक घंटे तक बिना किसी अपडेट के फ्लाइट को रोक कर रखा। जब आखिरकार फ्लाइट रवाना हुई तो नाश्ते के बाद शराब पीने के लिए दी गई। शेरिल ने आगे लिखा, यात्रा शुरू होने पर नाश्ते के साथ शराब नहीं मिली, मांगने पर भी पसंद की वाइन मौजूद नहीं थी। फिर नाश्ते और लंच के बीच में शराब परोसी। नॉनवेज खाना सिर्फ उन लोगों के लिए था जिन्होंने पहले से ऑर्डर किया था। एअर इंडिया की फ्लाइट बहुत ही पुरानी थी। शेरिल ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट्स में एंटरटेनमेंट की सुविधा होती है। इसके लिए सामने वाली सीट के बैक पर स्क्रीन लगी होती है, लेकिन एअर इंडिया की फ्लाइट में स्क्रीन काम नहीं कर रही। हालांकि शेरिल के मुताबिक फ्लाइट में सीट बहुत ही आरामदायक थी। लेखिका ने बताया कि फ्लाइट मेलबर्न में आधा घंटा देरी से पहुंची, फिर यहां भी रनवे पर करीब 20 मिनट तक रोककर रखा गया। इस दौरान पैसेंजर्स की मौजूदगी में ही फ्लाइट में कीड़ों को मारने के लिए स्प्रे किया गया। शेरिल ने बताया कि फ्लाइट के कर्मचारियों की सर्विस भी बिल्कुल अच्छी नहीं थी। पैसेंजर्स को अपनी बात बार-बार दोहरानी पड़ रही थी। शेरिल के पोस्ट के बाद एअर इंडिया का जवाब भी सामने आया है। कंपनी ने लेखिका से माफी मांगते हुए फीडबैक के लिए धन्यवाद कहा। उन्होंने लिखा, हमें खेद है कि हम आपकी उम्मीदों पर खरे नहीं उतर सके। हमारे लिए पैसेंजर्स के फीडबैक बेहद अहम है। हम इन कमियों को सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हुई दिक्कतों के लिए आपसे बात करना चाहेंगे। शेरिल के पोस्ट के बाद कई सोशल मीडिया यूजर्स ने भी एअर इंडिया की फ्लाइट में अपने खराब अनुभवों को साझा किया। बता दें कि शेरिल कुक अमेरिका के विक्टोरिया काउंटी में पली बड़ी हैं। ग्रेजुएशन के बाद वो मेलबर्न शिफ्ट हो गई। यहाँ कुछ समय काम करने के बाद वो अमेरिका मीडिया न्यूयॉर्क टाइम्स से जुड़ गई। वो इस कंपनी के लिए भारत के ट्रेवल से जुड़े ब्लॉग लिखने लगी। शेरिल अब मुंबई में रहती हैं। यहाँ से वो भारत में अपने जीवन पर भी एक ब्लॉग चलाती हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।